आज हम बहुत ही टेस्टी एकदम रेस्टोरेंट जैसा थोड़ा सा spicy Jain macaroni manchow soup बनाएंगे। तो जब भी हम रेस्टोरेंट जाते हैं और Soup पीते हैं तब यही बोलते हैं कि ऐसा रेस्टोरेंट वाला टेस्ट घर पर नहीं मिलता है। तो आज वही रेस्टोरेंट वाला टेस्ट घर पर कैसे बनाना है वो सारी टिप्स और ट्रिक्स आज के वीडियो में आपके साथ शेयर की है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
जय जिनेंद्र सभी को। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
मैक्रोनी Manchow Soup बनाने के लिए सबसे पहले हमें वेजिटेबल स्टॉक बनाना है। तो वेजिटेबल स्टॉक बनाने के लिए आपके पास जो भी सब्जी है वो आप ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ थोड़ा सा कैप्सिकम, फ्रेंच बीन्स, लौकी और हरा धनिया के डंठल लिए हैं और जो ये पत्ता गोभी का डंठल का पार्ट है उसे हम बारीक बारीक कट कर लेंगे, जो अक्सर हम फेंक देते हैं, और हरा धनिया के डंठल भी फेंक देते हैं जो बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल होते हैं, वो हम वेजिटेबल स्टॉक बनाने के लिए यूज़ करेंगे। तो देखिए मैंने कैबेज का ये डंठल का पार्ट है उसे भी बारीक बारीक कट कर लिया है और आपके पास इसमें से कोई सब्जी नहीं है तो आप
स्किप कर सकते हो। तो देखिए यहाँ कैबेज को इस तरह से बारीक बारीक कट कर लिया है।
तो Soup बनाने के लिए हम बहुत सारी सब्जियों का यूज़ करेंगे तो Soup गाढ़ा हो जाएगा और Soup पीने में भी अच्छा नहीं लगेगा। तो हम Soup बनाने वक्त सब्जियां कम यूज़ करेंगे, पर फ्लेवर लाने के लिए हम इस तरह से सब्जियां को रफली कट करके पानी में बॉईल करके वेजिटेबल स्टॉक बनाएंगे तो Soup एकदम फ्लेवरफुल बनेगा। तो देखिए यहाँ सारी सब्जियां कट कर ली है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब वेजिटेबल स्टॉक बनाने के लिए मैंने यहाँ 3 कप पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और 1 कप पानी ऐड करेंगे, यानी ये टोटल मैंने 4 कप पानी लिया है, 1 लीटर जितना पानी है।
जो
अब सारी सब्जियाँ ऐड कर लेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे और सब्जी को हम 8 से 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। तो देखिए जैसे जैसे सब्जी उबलती जाएगी वैसे ये पानी थोड़ा कम हो जाएगा और सब्जियों का फ्लेवर अच्छे से पानी में आ जाएगा और सब्जियां भी सॉफ्ट हो जाएगी। तो इस तरह से सब्जियां सॉफ्ट हो जाने के बाद गैस बंद कर देंगे और छन्ने में डालकर सब्जियां को अलग कर देंगे और वेजिटेबल स्टॉक बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये सब्जियों को हमें फेंक देना है क्योंकि ये सब्जी में बिल्कुल टेस्ट नहीं होता है। तो इस तरह से वेजिटेबल स्टॉक बनाकर कोई भी Soup बनाएंगे तो Soup का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए वेजिटेबल स्टॉक बनकर तैयार है। अब हम Soup बनाएंगे। Soup बनाने के लिए हमें सारी सब्जियां एकदम बारीक चॉप करनी है। तो मैंने यहाँ 1/4 कप फ्रेंच बीन्स लिया है, 1/4 कप कैप्सिकम लिया है, 2 टेबलस्पून हरा धनिया का डंठल को बारीक कट कर लिया है और यहाँ 1/3 कप बारीक कटी हुई कैबेज ली है। अब Soup बनाने के लिए कढ़ाई में 2 चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। आधी टीस्पून सौंठ पाउडर और आधी टीस्पून हरी मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे, जिससे ऑयल में इस तरह से फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल टेस्ट आएगा। अब इसमें हमें सारी सब्जियां ऐड कर लेनी है। तो फ्रेंच बीन्स ऐड कर देंगे, हरा धनिया का डंठल और कैबेज ऐड कर देंगे। तो सारी सब्जियां को अभी हमें ऑयल में ही 2 से 3 मिनट के लिए हल्का सौते कर लेना है। तो गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे। अब सौते हो जाने के बाद पहले हम वेजिटेबल स्टॉक ऐड कर देंगे।
और वेजिटेबल
वेजिटेबल स्टॉक ऐड करने के बाद अगर पानी कम लग रहा है तो आप अभी ऐड कर सकते हो।
तो देखिए एक बार सब मिक्स कर लेंगे। और पानी मुझे कम लग रहा था तो मैंने 1 कप पानी और ऐड कर दिया है। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी में उबाल आने देंगे। तो गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे। अब Soup में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ आधा कप मैक्रोनी लिया है। तो मैक्रोनी को हम अलग से बॉईल नहीं करेंगे, इस तरह से उबलती सब्जियाँ में ऐड कर लेंगे और 7 से 8 मिनट के लिए उबलने देंगे। तो इसमें हम 3/4 टीस्पून नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक बार इस तरह से उबाल आ जाएगा तब हम इसे ढक्कन से ढक लेंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर 8 से 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। बीच बीच में हम 1 से 2 बार ढक्कन खोल लेंगे और मिक्स कर लेंगे और वापस ढककर इसे हम बॉईल होने देंगे। तो 7 से 8 मिनट के बाद एक बार वापस ढक्कन खोल लेंगे और हमें मैक्रोनी बॉईल हुई है क्या वो चेक कर लेना है। तो मैक्रोनी को हम चम्मच से थोड़ा प्रेस करके चेक कर लेंगे। अगर मैक्रोनी कड़क है तो हम और भी बॉईल होने देंगे। तो अभी मैक्रोनी हल्की कड़क लग रही है तो इसे हम वापस ढक देंगे और 2 से 3 मिनट के लिए और बॉईल कर लेंगे। तो Soup के लिए मैक्रोनी अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो देखिए यहाँ 2 से 3 मिनट में मैक्रोनी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। और अब इसमें हम 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे और 1 चम्मच विनेगर ऐड करेंगे। साथ में हम 2 चम्मच टोमेटो सॉस भी ऐड करेंगे और साथ में हम 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर को 1/4 कप पानी में घोल दिया था वो मिक्सचर भी ऐड करेंगे और तुरंत चम्मच से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। तो गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे हम कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर ऐड करेंगे वैसे ये Soup गाढ़ा हो जाएगा। तो मिक्सचर ऐड करने के बाद भी हमें Soup को 3 से 4 मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, जिससे कॉर्नफ्लोर का कच्चापन नहीं लगेगा। अब हम लास्ट में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा मैक्रोनी Manchow Soup बनकर तैयार है। तो इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
बहुत
बहुत ही मज़ेदार एकदम रेस्टोरेंट जैसा जैन मैक्रोनी Manchow Soup बनकर तैयार है। अक्सर हम नॉर्मल Manchow Soup तो पीते ही है, पर इस तरह का मैक्रोनी Manchow Soup एक बार ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा।
आप।
चाहो तो गर्मा गर्म Soup के ऊपर क्रिस्पी नूडल्स भी ऐड कर सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। Thank you.